हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत हमारे R B official zero seven में। आज हम लोग फिर से एक न्यू recruitment के बारे में बात करने वाले हैं, जो ओडिशा पावर ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन लिमिटेड की ओर से 2023 के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो प्लीज़ नोटिफिकेशन को चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका बम्पर भर्ती निकाला गया उड़ीसा की गवर्नमेंट की ओर से। यहाँ पे आपका एडवर्टाइजमेंट आपका 2023-24 के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया। उसी प्रकार से आपका यहाँ पे पोस्ट और कैटेगरी वाइज आपका वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ एम टी फाइनेंस के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया है, फर्स्ट में आप देख सकते हैं। फिर एम टी लॉ के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया है, M T H R D के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया, एम टी टेलीको के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया। फिर है सीनियर एम टी फाइनेंस के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया, फिर सीनियर एम टी टेलीको के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं और जिस प्रकार से आपका यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका पोस्ट डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ पे एम टी फाइनेंस के लिए आपका एस सी के लिए, एस टी के लिए आपका फोर पोस्ट आउट किया गया। यहाँ पे एस, एस सी के लिए आपका कोई भी पोस्ट नहीं किया गया रिलीज, और यहाँ पे you are candidate के लिए आपका सिक्स पोस्ट आउट किया गया। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका यहाँ पे टेन रहने वाला है। उसी प्रकार से M T H R D के लिए आपका यहाँ पे टू पोस्ट आउट किया गया। फिर यहाँ एस सी के लिए, एस टी के लिए और एस टी के लिए आपका यहाँ पे टू पोस्ट आउट किया गया, और एस ई बी के लिए आपका वन पोस्ट आउट किया गया। You are candidate के लिए यहाँ पे आपका फाइव पोस्ट आउट किया गया। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका यहाँ पे टेन रहने वाला। उसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के आते हैं उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूट किया गया। आप चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टाइप ऑफ यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, उसी बेसिस पे यहाँ पे आपका वर्क रहने वाला, और यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका उसी बेसिस पे आपका रहने वाला। यहाँ पे आपका ट्रेनिंग रहने वाला है, ट्रेनिंग आपका वन ईयर का ट्रेनिंग और unit O T O P T C आपका इंक्लूड रहेगा, उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका वन ईयर का ट्रेनिंग रहेगा उसी के। और फिर यहाँ पे आपका बाउंड भी आपका एग्रीमेंट बाउंड आपको यहाँ पे आपको साइन करना पड़ेगा और उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका रहने वाला। यहाँ पे आपका देख सकते हैं कि आपका ट्रेनिंग बाउंड सर्विस आपका यहाँ पे ये तीन लाख का आपका रहने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं थ्री लाख ओनली का आपका बाउंड और स्टाम्प पेपर आपका यहाँ पे रिलीज किया जाएगा। और यहाँ पे टाइम ऑफ पीरियड आपका वहाँ पे फोर फोर ईयर का आपका इंक्लूड रहेगा आपका ट्रेनिंग पीरियड। इसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे वन लाख देख सकते हैं कि आपका सिलेक्शन जूनियर मैनेजमेंट ट्रेनर में आपका होता है, तो आपका सीनियर यहाँ पे आपका ट्रेनिंग में आपका सर्विस बाउंड आपको रहेगा वन लाख एटी थाउजेंड तक आपका यहाँ पे बॉन्ड रहेगा, उसी बेसिस पे। और स्टाम्प पेपर आपका सर्वल रहेगा, उसी के बेसिस पे आपका यहाँ पे आपका कंडक्ट कराया जाएगा और उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला। इस प्रकार से यहाँ पे जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी प्रकार से आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। यहाँ पे एम टी फाइनेंस के लिए यहाँ पे आपका यहाँ पे कोई भी यूनिवर्सिटी से आपका यहाँ पे अकाउंटेंट में आपका यहाँ पे ग्रेजुएट पास आउट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। या एम टी लॉ में आपको करना है तो आपका डिग्री डिग्री होना चाहिए, बैचलर डिग्री यहाँ पे होना चाहिए लॉ में, तो ही आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और M T H R D में है तो full time P G degree आपका होना चाहिए, या टू ईयर का ड्यूरेशन आपका मैनेजमेंट में है तो या इंडस्ट्रियल से है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या एम बी ए किए हैं या एच आर डी से तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपका यहाँ पे जितना भी सिक्सटी परसेंट आपका मैक्सिमम और फिफ्टी परसेंट आपका मैक्सिमम कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया, जितना जितना से ज़्यादा से ज़्यादा आपका यहाँ पे परसेंटेज रहेगा उतना आपका लिए बेनिफिशियल है, उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। उस प्रकार से यहाँ पे जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो, यहाँ पे एज लिमिट प्रोवाइड किया गया एक आठ दो हज़ार तेईस तक आपका यहाँ पे ट्वेंटी वन ईयर कंप्लीट हो जाना चाहिए और मैक्सिमम आपका यहाँ पे थर्टी टू ईयर आपका मांगा गया। और एज रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड किया गया। S C S T candidate के आते हैं तो आपका यहाँ फाइव ईयर का रहने वाला है और वुमेन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका टेन ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका प्रोवाइड किया गया। अच्छे से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दो हज़ार तेईस के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। उसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि मिनिमम आपका यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स आपका यहाँ पे सीबीटी टेस्ट में आपका फिफ्टी परसेंट का वेटेज रहने वाला और यहाँ पे आपका अनरिजर्व के लिए और S C S T candidate के लिए आपका यहाँ पे फोर्टी ईयर का फोर्टी परसेंट का आपका वेटेज रहेगा और यहाँ पे आपका पर्सनल इंटरव्यू का आपका क्वालिफाइंग नो क्वालिफाइंग मार्क्स आपका रहने वाला। इस बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला। एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है अनरिजर्व के लिए यहाँ पे आपका ग्यारह सौ अस्सी रुपया लिया जा रहा है, प्लस जीएसटी आपका एक सौ अस्सी रुपया और S C S T candidate के लिए आपका पाँच सौ नब्बे रुपया और जीएसटी आपका नब्बे रुपया आपका लिया जा रहा है। इस बेसिस पे जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फ़ी प्रोवाइड किया गया। आप जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी के प्रकार से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, प्रोविजनल आपका यहाँ पे होना चाहिए, फिर क्वालिफाई दे सकते हैं कि आपका यहाँ पे ट्वेल्थ का और फाइनल मार्कशीट आपका होना चाहिए, जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। और यहाँ कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, पीडब्ल्यूडी के हैं तो आपका पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट होना चाहिए, या कहीं भी आप सर आप जॉब कर चुके हैं और यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसी बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे आपका सबमिशन ऑनलाइन के लिए आपका पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस और लास्ट डेट रहने वाला चौबीस नौ दो हज़ार तेईस। इससे पहले जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात था मैंने बता दिया। Odisha power transmission corporation limited की ओर से दो हज़ार तेईस के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा या कोई परेशानी होती है तो हमें कमेंट कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you.